जी, सभी बच्चों को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम Tarun Grover है और मैं पिछले पाँच साल से एसएससी और बैंक एग्जामिनेशन के लिए कॉम्पिटिटिव इंग्लिश टीच कर रहा हूँ। ये तो हो गया हमारा बेसिक्स इंट्रोडक्शन। अब हम आते हैं मुद्दे की बात के ऊपर, लेकिन एक बार सभी बच्चों को क्लास के अंदर ज्वाइन कर लेने दीजिए। अभी हम जस्ट क्लास की शुरुआत कर रहे हैं। जी हाँ जी, हाँ जी, अभी शुरुआत करते हैं। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। आप लोगों की जो प्रिपरेशन है बहुत अच्छी चल रही होगी और पुरानी क्लासेस की रिवीजन आप कर रहे होंगे। ये बात मैं डेली आपको आगे बोल आके बोलता हूँ। ये क्यों बोलता हूँ? क्योंकि रिवीजन करना मस्ट है, अदरवाइज आपके कॉन्सेप्ट डेवलप अच्छे से नहीं होंगे। तो आज की वीडियो के ऊपर बात करते हैं। आज के टॉपिक में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम बात करेंगे finite verbs, non finite verbs, transitive verbs, intransitive verbs, infinitive, gerund, participle. तो अगर आपने इन टॉपिक्स को पहले कभी पढ़ा है और आपको कन्फ्यूज़न होती है तो आपकी आज सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी। जितना भी आपको डिलेमा है इन टॉपिक्स को लेके, सारी कन्फ्यूज़न मैं धीरे धीरे करके जैसे वीडियो आगे चलती जाएगी आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी। तो अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और ये वीडियो डायरेक्ट ना देखें, क्योंकि इसके अंदर जो मैं कॉन्सेप्ट्स पढ़ाने वाला हूँ, बहुत सारी चीज़ें मैं पुरानी वीडियोस का रेफरेंस लेने वाला हूँ। तो अगर आप जेन्युइन एस्पिरेंट हैं, आप सीखना चाहते हैं सारी चीज़ें, तो आप वीडियो वन से देखना शुरू कीजिए, क्योंकि ये लैंग्वेज है, रैंडमली आप कुछ नहीं पढ़ सकते। अगर आप पढ़ेंगे तो कॉन्सेप्ट्स आपके अधूरे रह जाएंगे। अगर आपने कॉन्सेप्ट्स अच्छे से नहीं पढ़े, फिर एग्जामिनेशन में जाके हमारी नेगेटिव मार्किंग होती है, फिर हमको लगता है कि कमी कहाँ पे आ रही है। कमी बस यही आती है लैंग्वेज के अंदर कि बेसिक से सारी चीज़ें सीक्वेंस में हमने नहीं पढ़ी होती। तो मैंने video one, video two, video three, video four ऐसे सारे वीडियोस के ऊपर नाम दिए हुए हैं, तो आप पहली वीडियो से शुरू हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और पढ़ना शुरू कीजिए फर्स्ट वीडियो से, ठीक है जी। जी तो चलिए फिर आज की क्लास की हम शुरुआत करते हैं। आज हम बात करेंगे फाइनाइट वर्ब्स और Non-Finite Verbs के बारे में, ठीक है। चलिए तो फिर शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। आप लोगों को याद होगा ये चार्ट मैंने आपको पुरानी वीडियोस में दिखाया था। जब मैंने आपको verb के बारे में कुछ बातें बताई थी तब मैंने आपको ये चार्ट दिखाया था। मैंने कहा था कि verb का कंप्लीट चार्ट है जिसमें verb के दो पार्ट्स होते हैं, हेल्पिंग verb, main verb, और हेल्पिंग verb की भी दो कैटेगरीज होती हैं, आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कौन कौन सी। एक होती है प्राइमरी और एक होती है कौन सी बच्चे, मॉडल्स। क्लियर है। उसके बाद बताया था कि main verb की भी दो कैटेगरीज होती हैं, फाइनाइट वर्ब्स और Non-Finite Verbs. अब इनके बारे में तो हम बात ऑलरेडी कर चुके हैं, बी की फॉर्म के बारे में, हैव की फॉर्म के बारे में, डू की फॉर्म के बारे में। ये हेल्पिंग verb भी होती है, ये main verb भी होती है, कभी ये main verb होती है, मैं बता चुका हूँ। मॉडल verb जो होती हैं ये अकेडमिक इंग्लिश में ज़्यादा यूज, इनका यूज यूज होता है। कॉम्पिटेटिव इंग्लिश में इतने क्वेश्चंस मॉडल से नहीं आते, फिर भी इनकी बात हम बाद में करेंगे।
आज हमने बात करनी है कि main verb की जो दो फर्दर कैटेगरीज होती थी, एक होती थी फाइनाइट वर्ब्स और एक होती थी Non-Finite Verbs. पहले तो हम इन दोनों के बीच में डिफरेंस जानेंगे कि बेसिक डिफरेंस क्या है, उसके बाद जो इनके अंदर भी फर्दर कैटेगरीज है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव, इनके बीच में डिफरेंस जानेंगे और इनके बीच में डिफरेंस जानेंगे। तो क्लास की शुरुआत करते हैं। नोटबुक पेन उठा लीजिएगा, लेकिन लिखिएगा मत कुछ, तो ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट बात लग रही है, आपको लग रहा हो कि मैंने स्लाइड्स में उस चीज़ को मेंशन नहीं किया, मैं एक्स्ट्रा कुछ बात बोल रहा हूँ, तो वो बात लिख लीजिएगा, अदरवाइज क्लास के बाद में नोट्स बनाइएगा। यहाँ तक बात क्लियर? चलिए समझने की कोशिश कीजिएगा। पहले हम शुरुआत करते हैं जी, पहले हम शुरुआत करते हैं finite versus non finite verbs. Sir basic difference है क्या, उसके बाद ये ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव, Infinitive, gerund सारी चीज़ें बात की बात है। पहले बेसिक डिफरेंस समझो। अगर मैं बेसिक डिफरेंस की बात करूं तो ये चार सेंटेंसेस आपके सामने हैं, बिल्कुल प्यार प्यार से समझेंगे, ठीक है। आप बस मेरे सवालों के जवाब साथ साथ देते जाइएगा अपने मन के अंदर। मैंने आपसे पूछा कि पहला सेंटेंस लिखा हुआ है कि I went to watch a movie yesterday, ठीक है। मैं आपसे पूछूं कि इस सेंटेंस के अंदर main verb क्या है, तो आप बोलोगे सर ऐसा वर्ड जो एक्शन को या स्टेट को डिनोट करता था उसे हम verb कहते थे। सबको साफ साफ दिखाई दे रहा है कि जो वेंट यहाँ पे लिखा हुआ है ये हमारी क्या है, ये एक verb है, क्लियर है। लेकिन एक बात बताइए, वॉच, वॉच का मतलब होता है देखना, देखना मतलब एक्शन, ये भी तो एक्शन बता रहा है, फिर ये भी तो verb होना चाहिए। आप बोलेंगे जी सर ये भी verb है, गो वेंट गोन ये भी verb है, और वॉच है ये भी verb है। चलिए ठीक है। मैंने आपसे अगले सेंटेंस में पूछा, मैंने कहा कि he has gone to watch a movie. क्या कहा मैंने? कि he has gone to watch a movie. इस सेंटेंस में वर्ब्स कौन कौन सी है? आप कहोगे सर देखो sir, has gone helping verb plus main verb मिला के एक ही verb बनती है, एक verb ये लिखी हुई है, और एक दोबारा से फिर वॉच आ रखी है, ये भी एक verb है। चलिए ठीक है। फिर अगले सेंटेंस की बच्चे मैंने बात करी, अगले सेंटेंस में पूछा कि they have gone to watch a movie. क्या कहा? They have gone to. आपने कहा सर देखो सर यही वाली बात, ये एक verb है, ये दोनों मिला के helping verb main verb pair में एक ही verb होती है, ध्यान रखिएगा, अलग अलग वर्ब्स नहीं है, एक ही होती है, ठीक है। उसके बाद वॉच फिर से यहाँ पे verb लिखी हुई है, और सेम नेक्स्ट केस में भी यही है कि will go यहाँ पे जो हेल्पिंग verb main verb मिला के एक ही verb लिखी हुई है, उसके बाद जो वॉच लिखा हुआ है ये भी एक verb है। अब हमें बेसिक डिफरेंस जो जानना है वो जानना है कि फाइनाइट वर्ब्स और Non-Finite Verbs के बीच में क्या है, ठीक है। अब एक छोटी सी बात समझना, आपने नोट किया कि जब यहाँ पे लिखा हुआ था यस्टरडे तो मैंने गो की वेंट फॉर्म का यूज किया, मतलब सेकंड फॉर्म का, और जब यहाँ लिखा हुआ था टुमारो सेंटेंस के अंदर तो गो की मैंने फर्स्ट फॉर्म का यूज किया हेल्पिंग वर्ब will की हेल्प से। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ था ही तो यूज किया मैंने हैज गोन, और जैसे लिखा हुआ था दे, सब्जेक्ट प्लूरल में चेंज हुआ तो verb बन गई हैव गोन। आपने नोट किया होगा कि चारों सेंटेंसेस में, चारों सेंटेंसेस में ये वाली जो गो की फॉर्म है, जो गो की फॉर्म है, जो गो की फॉर्म है, ये जो गो की फॉर्म है, ये अपने टेंस और अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो रही है, अगर आपने बिल्कुल ध्यान से देखा हो।
जैसे टेंस यस्टरडे वाली मतलब पास्ट की बात हो रही है तो वेंट आ गया, टुमारो की बात हो रही है तो ये गो आ गया, सिंगुलर था तो हैज गोन लगाया, प्लूरल था तो हैव गोन लगाया। मतलब ये जो verb चेंज हो रही है किसके अकॉर्डिंग चेंज हो रही है, एक तो ये टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो रही है जैसे यस्टरडे और टुमारो के अकॉर्डिंग, और एक ये अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो रही है। ही लिखा है तो हैज गोन लगाया, दे लिखा तो हैव गोन लगाया। क्लियर है? लेकिन दूसरी ही तरफ जो हमारी verb है वॉच, वॉच, वॉच और वॉच, चाहे यस्टरडे लिखा है, चाहे टुमारो लिखा है, चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर है, चाहे सब्जेक्ट प्लूरल है, that does not make any difference, वो बिल्कुल सेम टू सेम है, एज इट इज है। नोट कर पा रहे हैं? अब मेरी बात बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। ऐसी verbs जो इंग्लिश लैंग्वेज में अपने टेंस और अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाए, ऐसी verbs जो सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो जाए, ऐसी verbs को हम बोलते हैं finite verbs. कैसी verbs? Finite verbs. और ऐसी verb और ऐसी verb जिसका टेंस और सब्जेक्ट पे कोई असर नहीं पड़ता, कोई भी टेंस आए, चाहे पास्ट वाला आए चाहे फ्यूचर वाला आए, चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट आए चाहे प्लूरल सब्जेक्ट आए, जिस पे कुछ फर्क नहीं पड़ता, जो बिल्कुल सेम टू सेम रहती है, ऐसी verbs को हम बोलते हैं Non Finite Verbs. हाँ बच्चे, कैसी verbs? Non finite verbs. जो चेंज हो जाए उसको क्या कहते हैं? Finite verbs. किसके अकॉर्डिंग? टेंस और सब्जेक्ट के। जो ना चेंज हो उसे कहते हैं Non Finite Verbs. यहां तक मेरी बात क्लियर? देखो बेसिक सी डेफिनेशन आपको लिखी हुई भी दिखाता हूँ कि finite verbs और Non Finite verb में बेसिक डिफरेंस यही है कि finite verbs मतलब बाउंड, मतलब एक दायरे में रहती है, इसे अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होना पड़ता है। लेकिन जो नॉन फाइनाइट आप ऐसे याद कर सकते हो, नॉन फॉलो। क्या कर सकते हो? नॉन फॉलो, मतलब ये किसी को फॉलो नहीं करती है, ना ही सब्जेक्ट को ना ही टेंस को, ये सब में सेम रहती है। और finite verbs फॉलो करती है सब्जेक्ट और टेंस को, तो ये दायरे में रहने वाली, वो दायरे में ना रहने वाली। तो finite means bound, finite verbs must agree with the number और पर्सन ऑफ its subject. लेकिन unlike finite verbs, non finite verbs are not bound by tense और नंबर और पर्सन ऑफ सब्जेक्ट। क्या यहाँ तक मेरी बात समझ में आई? आप बोलोगे जी सर समझ में आई। तो अभी हमने चार्ट देखा था तो उसमें पता लगा कि main verb की दो कैटेगरीज होती थी, एक फाइनाइट और एक नॉन फाइनाइट, जिसमें आपको पता लग गया कि जो ये वाली verbs होती है ये अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होती है, और जो ये वाली verbs होती है ये अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होती। अब finite verb में भी फर्दर दो कैटेगरीज होती है, एक ट्रांजिटिव एक इंट्रांजिटिव, इसको हम सीखेंगे। और फिर Non Finite verb जो चेंज नहीं होती उनमें कौन कौन सी कैटेगरीज होती हैं, Infinitive, gerund और participle, इसको हम सीखेंगे। तो पहले शुरुआत करते हैं finite verbs में ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव से। अगर यहाँ तक मेरी बातें क्लियर है तो बोलेंगे यस सर क्लियर है। आगे चलते हैं, अपनी कार्रवाई आगे बढ़ाते हैं।
<clears throat> चलिए, अब ये जो ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव verb है ना, ये पांच मिनट का काम भी नहीं है अगर आपने सारी वीडियोस पुराने वाली देख ली है। अब मैं आपको ज़्यादा डिटेल में ये नहीं बताने वाला हूँ, इसलिए क्योंकि ऑलरेडी मैं डिटेल में बहुत ज़्यादा आपको बता चुका हूँ। अब आप जब खुद पढ़ेंगे ना ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव, आप कहेंगे ये था सर, इतना ईजी था, ये तो हमने पढ़ ही रखा है, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया। लेकिन स्टिल इसको अच्छे से समझो, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि आप अपने आप ही समझ जाएंगे कैसे। चलिए, जिन्होंने देखी है वीडियो मैं उनकी बात कर रहा हूँ। चलो बात करते हैं ट्रांजिटिव verb की कि इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांजिटिव verb क्या होती है। सबसे पहले तो ये समझेंगे, इसमें जो वर्ड लिखा हुआ trans, T R A N S, trans, ठीक है, ये T R A N C E वाला नहीं है, वो जो डेविड गेटा है ना, मार्टिन गैरिक्स, ये वो वाला नहीं है, ठीक है, हाँ जी, ईडीएम वाला, ये T R A N S, इस ये जो ट्रांसफर है ये ट्रांसफर शब्द से आया है, इससे आया ट्रांसफर शब्द से। तो ट्रांजिटिव वर्ब्स ऐसी वर्ब्स होती हैं जो अपने एक्शन को आगे ट्रांसफर करती ही करती हैं। मैंने क्या कहा, ट्रांजिटिव वर्ब्स ऐसी वर्ब्स होती हैं, इसमें ट्रांस लिखा होता है, ट्रांस का मतलब ट्रांसफर, ऐसी वर्ब्स जो एक्शन को आगे ट्रांसफर करती ही करती है, जिसे रिसीव करने के लिए, जिस एक्शन को रिसीव करने के लिए ऑब्जेक्ट होता ही होता है, उस वर्ब्स को हम बोलते हैं ट्रांजिटिव verb. ट्रांजिटिव verb के बाद आपको उस verb का ऑब्जेक्ट जरूर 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 लिखा मिलेगा, होता ही होता है, क्योंकि ये ट्रांसफर करती है। Always takes an object. Sir मैं कैसे पहचानूंगा कि कौन सी verb के बाद ऑब्जेक्ट है या नहीं? मान लो अगर किसी verb के बाद verb का ऑब्जेक्ट है तो वो verb कौन सी है, वो verb ट्रांजिटिव verb है। लेकिन पहचानेंगे कैसे कि verb के बाद verb का ऑब्जेक्ट लिखा है नहीं लिखा? मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था ऑब्जेक्ट पहचानना। अगर आपको पहचानना है कि verb के बाद ऑब्जेक्ट लिखा है या नहीं लिखा, तो आपको पता है व्हाट या होम के रिप्लाई, verb के बाद व्हाट या होम के रिप्लाई क्या होते हैं, verb के ऑब्जेक्ट होते हैं। ये पिछली क्लासेस में मैं आपको बता चुका हूँ। और ऑब्जेक्ट बनने का जो काम होता है, या तो नाउन या तो प्रोनाउन, ये सारी बातें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो सिंपल सी बात है, ऐसी verb जिसके बाद ऑब्जेक्ट होगा ही होगा, ऐसी verb को हम ट्रांजिटिव verb बोलते हैं। मैं कैसे पहचानूंगा ऑब्जेक्ट लिखा या नहीं लिखा? सिंपल सी बात है, verb के बाद व्हाट या होम का रिप्लाई होगा तो ऑब्जेक्ट होगा और वो नाउन या प्रोनाउन होगा। इसका मतलब ये वाली verb ट्रांजिटिव verb होगी। सिंपल सी बात। एग्जाम्पल देख लेते हैं, आपको याद आ जाएगा। पुरानी क्लासेस हैं, आपने देख ली हैं तो देखो, मैं बार बार क्यों रेफरेंस ले रहा हूँ पुरानी क्लासेस, पुरानी क्लासेस। कुछ बच्चे नए आते हैं वो परेशान होते हैं, और मैं नहीं चाहता बट आप परेशान हो, सीखेंगे यहाँ पे। शी किक्ड द बॉल, मैंने आपसे पूछा किक्ड यहाँ पे main verb है, आपने कहा जी सर ये verb यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। शी किक्ड व्हाट, तो आपने कहा शी किक्ड द बॉल. और मैंने कहा था कि आपको व्हाट या होम बोल बोल के देखने की भी जरूरत नहीं है। अगर verb के बाद verb का ऑब्जेक्ट लिखा है या तो नाउन होगा या प्रोनाउन होगा। आप लोग जानते हैं दा लिखा हुआ आर्टिकल ये नाउन है, कंफर्म्ड हमारा ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। अगर आपको बोल बोल के देखना है तो आप बोल बोल के भी देख लो, क्या शी ने किक किया, क्या किक किया? शी ने बॉल को किक किया। verb के बाद व्हाट का रिप्लाई है, व्हाट का रिप्लाई है तो ऑब्जेक्ट होना चाहिए, ऑब्जेक्ट है तो नाउन भी होना चाहिए, ये नाउन कंफर्म्ड है। अब बात ऐसी है कि इस verb के बाद verb का ऑब्जेक्ट है तो ये वाली verb को हम क्या बोल सकते हैं? ऐसी verbs को हम बोलते हैं ट्रांजिटिव verb. ये main verb तो है ही है, ये ट्रांजिटिव verb भी है। आप एक चीज के बारे में कई सारी चीजें बता सकते हैं। जैसे मैंने उस दिन आपको ये पेन का एग्जाम्पल दिया था, इस पेन ये क्या है, इसका नाम क्या है? आपने कहा पेन है। इसका काम क्या है? लिखने के लिए यूज होता है। इसका रंग कौन सा है? ब्लैक है। इसकी शेप कैसी है? सिलेंड्रिकल है। एक चीज के बारे में आप बहुत सारी चीजें बता सकते हैं। ऐसे आप एक verb के बारे में बहुत सारी चीजें बता सकते हैं। ये main verb भी है, ये ट्रांजिटिव verb भी है। मेरी बात समझ में आ रही है? ये main verb की सेकंड फॉर्म भी है। जितनी मर्जी चीजें आप बता सकते हैं, कंफ्यूजन बिल्कुल क्रिएट नहीं करनी है, बहुत ईजी ईजी चीजें हैं। मैंने आपसे पूछा लव, एट और किल्ड, क्या ये सारी की सारी वर्ब्स ट्रांजिटिव हैं? आप कहेंगे जी सर। मैंने पूछा क्यों? आप कहेंगे देखो सर बात ऐसी है कि लव के बाद लिखा हुआ यू, और अगर verb के बाद डायरेक्ट नाउन या प्रोनाउन आता है, आप लोग जानते हैं कि वो हमेशा क्या होता है? ऑब्जेक्ट होता है। और आई लव होम, आप बोलोगे यू, इसको का रिप्लाई भी है तो कंफर्म्ड है, हमारा ऑब्जेक्ट है। वी एट व्हाट, आपने कहा मैंगोज, verb के बाद व्हाट के रिप्लाई है तो ये ऑब्जेक्ट है। कंफर्म करना है, मैंगोज लिखा हुआ है, नाउन है, नाउन ही ऑब्जेक्ट होता है। राहुल किल्ड होम, किसको किल किया? उसको किल किया, तो भैया verb के बाद होम का रिप्लाई है तो ऑब्जेक्ट होगा, और हिम लिखा हुआ प्रोनाउन है, कंफर्म्ड ऑब्जेक्ट है। आपने नोट किया इन सारे सेंटेंसेस में, इन सारे सेंटेंसेस में verb के बाद verb के ऑब्जेक्ट लिखे हुए हैं। अगर verb के बाद verb के ऑब्जेक्ट लिखे हुए हैं तो ये सारी वर्ब्स कौन सी वर्ब्स होगी? इन टाइप की वर्ब्स को हम बोलते हैं ट्रांजिटिव verb. बात यहीं पे खत्म हो गई, बात यहीं पे खत्म होगी, सिंपल सी बात। तो सर ये इनट्रांजिटिव वर्ब्स क्या होती है? बिल्कुल सिंपल, ऐसी वर्ब्स जिन वर्ब्स के बाद उन वर्ब्स के ऑब्जेक्ट नहीं होते, ऐसी वर्ब्स को हम बोलते हैं इनट्रांजिटिव verb. लेकिन सर मैं कैसे पहचानूंगा verb के बाद verb का ऑब्जेक्ट नहीं है? अरे बताया ना, अगर व्हाट या होम का रिप्लाई नहीं है verb के बाद तो verb का ऑब्जेक्ट नहीं लिखा, या verb के डायरेक्ट बाद नाउन या प्रोनाउन नहीं लिखा तो verb का ऑब्जेक्ट नहीं लिखा। इतनी सिंपल सिंपल चीजें हैं, आपने बिल्कुल भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करनी है। बार बार रिवाइज करेंगे सब समझ में आएगा, ठीक है? क्योंकि हमारे लिए ये चीजें नहीं होती है, हम थोड़ा थोड़ा स्टार्टिंग में कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कंफ्यूज होना नहीं है, ठीक है? इसलिए सारी चीजें सीक्वेंस में पढ़ाई जा रही है। Which does not have any object और which does not take any object, ऐसी verb जिसके बाद उस verb का ऑब्जेक्ट नहीं होता, ऐसी verb को हम बोलते हैं इनट्रांजिटिव verb. जैसे सर एग्जाम्पल के तौर पे मैंने कहा she is going to London, बिल्कुल सिंपल सिंपल है। चलिए मैंने कहा इज गोइंग, क्या यहाँ पे एक verb है? आपने कहा जी सर। मैंने कहा कम केम कम, verb है? आपने कहा जी सर। क्राइड verb है? आपने कहा जी सर। मुझे बताएंगे क्या ये सारी की सारी वर्ब्स इनट्रांजिटिव है या नहीं है? आप बोलेंगे सर इनट्रांजिटिव वर्ब्स ऐसी वर्ब्स होती है जिनके बाद ऑब्जेक्ट नहीं होते। जरा चेक करके बताना इन वर्ब्स के बाद इन वर्ब्स के ऑब्जेक्ट लिखे हैं या नहीं लिखे? आप बोलेंगे नहीं लिखे। कैसे? पहले तो नॉर्मल टेक्निक लगाओ, verb के बाद व्हाट या होम का रिप्लाई होगा तो ही ऑब्जेक्ट होता है। पहले नॉर्मल वाला लगाओ, शी इज गोइंग व्हाट, कोई जवाब है? आपने कहा नहीं sir. She is going what, कोई जवाब नहीं है। शी इज गोइंग होम, कोई जवाब नहीं है। शी इज गोइंग वेयर, आपने कहा लंदन, यहाँ पे तो वेयर का जवाब है, मतलब इस verb के बाद verb के ऑब्जेक्ट नहीं है। दूसरी बात, अगर ऑब्जेक्ट होता तो नाउन या प्रोनाउन होना चाहिए था डायरेक्ट बाद। अब देखो क्या लिखा हुआ है, प्रेपोजिशन लिखा हुआ है, verb के डायरेक्ट बाद नाउन या प्रोनाउन भी नहीं है, तो मतलब इस सेंटेंस में verb का ऑब्जेक्ट नहीं लिखा। लेकिन आप जानते हैं कि प्रेपोजिशन के बाद लिखा हुआ वर्ड ऑब्जेक्ट तो होता है, लेकिन वो प्रेपोजिशन का ही होता है, जानते ना ये बात। तो इस सेंटेंस में मैं आपसे पूछूं क्या verb का ऑब्जेक्ट लिखा है या नहीं लिखा, आप बोलेंगे नहीं लिखा सर, प्रेपोजिशन का लिखा है। तो अगर verb का ऑब्जेक्ट नहीं लिखा तो ऐसी वर्ब्स को हम क्या बोलते हैं, इंट्रांजिटिव verb बोलते हैं, जिनके बाद ऑब्जेक्ट होते ही नहीं है। सिंपल सी बात थी। मैंने कहा she came on time, she came what, कोई जवाब है? आपने कहा नहीं सर। शी केम होम, कोई जवाब है? नहीं सर। शी केम व्हेन, आपने कहा ऑन टाइम, कब आई? टाइम पर आई। ये तो verb के बाद व्हेन का आंसर है, ये तो व्हाट या होम का आंसर नहीं है। मतलब verb के बाद verb का ऑब्जेक्ट नहीं लिखा। और अगर होता ऑब्जेक्ट, या तो नाउन होना चाहिए था या प्रोनाउन होना चाहिए था। देखो डायरेक्ट बात तो प्रेपोजिशन लिखा हुआ, नाउन प्रोनाउन भी नहीं लिखा। और प्रेपोजिशन के बाद लिखा हुआ वर्ड ऑब्जेक्ट तो होता है, लेकिन verb का नहीं बेटा, प्रेपोजिशन का होता है। मेरी बात समझ में आई? तो ये वाली verb का ऑब्जेक्ट नहीं है, इसे हम क्या बोलेंगे? इंट्रांजिटिव verb. समझ में आया पक्का? मैंने कहा दे क्राइड व्हाट, कोई आंसर है? आपने कहा no sir. They cried home, कोई आंसर है? No sir. They cried how, कैसे क्राई किया? लाउडली, हाउ का आंसर है। verb के बाद व्हाट या होम का आंसर नहीं है, व्हाट या होम का नहीं है तो ऑब्जेक्ट भी नहीं है, हाँ कि ना? ऑब्जेक्ट नहीं है तो ये कौन सी verb है? ये हमारी इंट्रांजिटिव verb है। और अगर ये ऑब्जेक्ट होता ना, या तो नाउन होता या तो प्रोनाउन होता, क्योंकि ऑब्जेक्ट बनने का काम यही दो वर्ड्स कर सकते हैं। लेकिन ये तो एडवर्ब है, आप लोग जानते हैं, parts of speech में समझाया था ना कि हाउ के आंसर एडवर्ब होते हैं। समझ में आया? उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। हाँ जी, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा कि कौन सी verb ट्रांजिटिव होती है, कैसे हम आइडेंटिफाई करते हैं कि लिखी, आपको याद नहीं करनी अलग से, आपको बस लिखी हुई verb जो है उसको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि वो ट्रांजिटिव है या इनट्रांजिटिव है। वो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? ऑब्जेक्ट से आइडेंटिफाई करेंगे, और ऑब्जेक्ट पहचानना मैंने आपको बता ही दिया। क्या यहां तक मेरी बातें क्लियर है? तो बोलेंगे यस सर, डेफिनेटली सारी चीजें एकदम क्लियर है। ठीक है जी। और अगर नहीं क्लियर तो मैं बार बार बोल रहा हूं, वीडियो वन से देखना दोबारा से शुरू कीजिए जी। अब हम बात करते हैं, हमने बात करी मेन वर्ब्स में सबसे पहले जाना फाइनाइट और नॉन फाइनाइट के बीच में डिफरेंस।
उसके बाद हमने जाना ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव के बीच में डिफरेंस। अब ये जो Non-Finite Verbs है जो अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होती है, इनकी भी तीन कैटेगरीज होती थी, Infinitive, gerund और participle. तीनों को हम बिल्कुल प्यार प्यार से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अभी मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। अभी क्वेश्चंस नहीं बता रहा, क्वेश्चंस आने वाली क्लास आने वाली क्लासेस में आएंगे बाद में। अभी पहले कॉन्सेप्ट तो डेवलप करो, क्योंकि क्वेश्चंस आप तभी कर पाओगे ना जब आपके कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे होंगे। तो इसलिए बहुत सिंपल सिंपल, बहुत प्यारे प्यारे सेंटेंसेस लेके आपके कॉन्सेप्ट पहले बिल्ड किए जा रहे हैं। आपको एडवांस चीजें पढ़नी है तो अपने फंडामेंटल्स को मजबूत करने पड़ेंगे ना, और ये चीजें लैंग्वेज में हर जगह आपके सामने आएगी। आप कोई भी टाइप के क्वेश्चंस कर लो, ये बेसिक चीजें तो आपको पता ही होनी चाहिए। लोग क्या करते हैं, बहुत ही ज़्यादा एडवांस पढ़ लेते हैं, पढ़ने की ज़रूरत है, वो भी पढ़ने की ज़रूरत है, लेकिन पहले फंडामेंटल्स बहुत अच्छे लेवल पे अपने स्ट्रॉन्ग करो, कभी भी आपको कोई दिक्कत ना आए, ट्रिक्स के पीछे आप ना भागो, है ना। कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे अच्छे से। अब हम बात करते हैं Non-Finite Verbs के बारे में। बहुत बार आपने सुना होगा Infinitive, gerund और पार्टिसिपल्स। और एक्चुअल में क्या होता है कि ना, ये जो टर्म्स है ना, ये टर्म्स बच्चे को बहुत डराती है, है ना। ये ये आपने सुना होगा, बहुत लोग कहते हैं अरे ये बहुत मुश्किल होती है gerund, पार्टिसिपल्स, हमने तो बचपन में भी नहीं पढ़े होते, हमने तो स्कूल में भी नहीं पढ़े, ये पता नहीं अजीब सा टॉपिक कैसा आ गया। वो होता है ना कि कुछ कुछ लोगों के नाम जो होते हैं बहुत बड़े बड़े होते हैं, जैसे ना ठाकुर कुंवर प्रताप सिंह, ऐसे करके घर पे नाम, मतलब नाम है उसका असली में ठाकुर कुंवर प्रताप सिंह, और घर पे उसे गोलू गोलू बुला रहे होते हैं, है ना, बल्लू बल्लू बुला रहे होते हैं, बल्लू ऐसे ऐसे कर रहे होते हैं। तो ये वही है, नाम बहुत बड़े बड़े हैं, दर्शन बहुत छोटे छोटे हैं। बहुत ईजी है, बहुत ही ज्यादा ईजी है। अभी इसको और ईजी बनाते हैं, है ना। चलिए आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए। चलिए सबसे पहले बात करते हैं Infinitive के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं Infinitive के बारे में। ये Infinitive क्या होता है बच्चे? जो Infinitive होता है ना, ये एक verb की फॉर्म होती है, इसे हम कहते हैं टू प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म। कभी भी टू प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म आपको एक साथ दिखाई दे, कभी भी टू प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म आपको एक साथ दिखाई दे, उस पूरे पेयर को हम बोलते हैं Infinitive. अब ये लैंग्वेज में क्या काम कर सकता है, क्या क्या बन सकता है, इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। हाँ जी आ जाओ, यहाँ देखेंगे सामने। ये जो Infinitive होता है, Infinitive ये इंग्लिश लैंग्वेज में सब्जेक्ट बनने का काम कर सकता है। क्लियर है इतनी बात? पक्की बात है, पक्की बात है। चलो आ जाओ जानते हैं। जैसे इस सेंटेंस को छोड़ो, ये सेंटेंस गलत आ गया, यहां से समझेंगे, यहां से इस सेंटेंस से समझेंगे, ठीक। इसको भूल जाओ, ये गलती से लिख दिया, ये बाद की बात है, ये बेसिक कॉन्सेप्ट के बाद समझाना था, ये सेंटेंस पहले लिख दिया मैंने, कोई बात नहीं, यहां से समझेंगे। To walk is a good exercise. मैंने आपसे पूछा कि इस सेंटेंस के अंदर verb कौन सी है, तो आप कहोगे इस सेंटेंस के अंदर देखो सर main verb ये लिखी हुई है, ध्यान से समझना, इज। और आपको बताइए बी की फॉर्म main verb का काम कर रही है, बी की फॉर्म main verb का काम कर रही है, क्लियर है, ठीक है।
अगर verb आई है तो सब्जेक्ट भी आया होगा, verb आई है तो सब्जेक्ट भी आया होगा, क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज में ऐसी कोई भी verb नहीं है जो बिना सब्जेक्ट के आ जाए, और कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जो verb के बिना आ जाए। तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट लिखा हुआ वो टू प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म लिखा हुआ है, और आप लोग जानते हैं अभी हमने जाना ये क्या होता है, ये एक Infinitive होता है। क्या होता है? Infinitive. और यहाँ पे किसका काम कर रहा है? सब्जेक्ट का काम कर रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो जो Infinitive होते हैं लैंग्वेज में सब्जेक्ट बनने का काम कर सकते हैं। कभी स्टार्टिंग में लिखा हुआ है ऐसा कोई सेंटेंस है, to walk is a good exercise, तो वो एकदम सही है, उसमें कोई गलती नहीं है। ऐसे ही अगला सेंटेंस मैंने कहा to swim is good for health. Main verb बच्चे यहाँ पे ये है, main verb ये है। अब ये बी की फॉर्म main verb का काम कर रही है, verb आई है तो सब्जेक्ट भी आया होगा। आपको पता है उससे पहले लिखा हुआ वर्ड वही सब्जेक्ट होता है, बहुत कॉमन सी बात है। लेकिन ये तो Infinitive लिखा हुआ है, मेरी बात समझ में आ रही है? तो Infinitive यहाँ पे सब्जेक्ट बनने का काम कर रहा है, क्योंकि verb बिना सब्जेक्ट के आ नहीं सकती और लिखा यही वाला वर्ड हुआ है, तो यहाँ पे क्या बन रहा है? सब्जेक्ट बन रहा है, और ये क्या है? Infinitive है। मेरी बात समझ में आई? तो Infinitive सब्जेक्ट बन सकता है, कभी शुरू में आए तो गलत नहीं है। अब जो Infinitive होता है वो इंग्लिश लैंग्वेज में ऑब्जेक्ट भी बन सकता है। क्या बन सकता है? ऑब्जेक्ट भी बन सकता है। ऑब्जेक्ट कहाँ आते हैं? verb के बाद आते हैं, और verb के बाद व्हाट या होम के रिप्लाई होते हैं। देखो जैसे यहाँ समझेंगे सामने, मैंने कहा आई वांट व्हाट, तो आप कहेंगे आई वांट टू गो, मैं चाहता हूं क्या? जाना चाहता हूं। verb के बाद व्हाट का रिप्लाई है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो ये क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो जो Infinitive होते हैं वो भी लैंग्वेज में ऑब्जेक्ट बन सकते हैं। आ गई मेरी बात समझ में? I want what, I want to speak. Verb के बाद किसका रिप्लाई है? व्हाट का रिप्लाई है, तो मतलब क्या है? ऑब्जेक्ट है। और क्या लिखा हुआ? Infinitive लिखा हुआ है। तो जो Infinitive है वो ऑब्जेक्ट का काम भी कर सकते हैं। शी लव्स व्हाट, तो आपने कहा शी लव्स टू प्ले। मेरी बात समझ में आई? verb लिखा है, verb के बाद व्हाट का रिप्लाई है, और ये क्या है? Infinitive है, क्योंकि टू प्लस verb की first form, to plus verb की first form, to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, बच्चे क्या होता है? ये Infinitive होता है। क्या मेरी बातें समझ में आ रही है? पक्की बात है। तो Non finite verbs में पहली जो verb हमने पढ़ी वो Infinitive पढ़ी, उसके दो फंक्शंस जाने, दो फंक्शंस जाने। पहला फंक्शन की ये सब्जेक्ट बनने का काम कर सकता है, दूसरा फंक्शन ये ऑब्जेक्ट बनने का भी काम कर सकता है। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों की पोजीशन पे आता है। बोलो हाँ, समझ में आया? चलो एक स्टेप और आगे चलते हैं। Infinitive से इतने क्वेश्चंस नहीं होते, Infinitive से इतनी कंफ्यूजन नहीं होती, क्योंकि Infinitive सबको पता है कि टू प्लस verb की जो फर्स्ट फॉर्म होता है ये Infinitive होता है। मेन जो कंफ्यूजन, जो डिलेमा आपके सामने क्रिएट होती है ना, वो gerund और participle की वजह से होती है, क्योंकि दोनों की फॉर्म्स ना एक जैसी दिखाई देती है, और इससे बहुत सारे एरर्स आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे। और आपने पढ़ने की पहले कोशिश भी की होगी, और हो सकता है कि आपको अच्छे से समझ में ना आया हो, हो सकता है कि आपको अच्छे से समझ में आ भी गया हो। एक बार हमारे पढ़ाने का कॉन्सेप्ट भी देख लो कि मैं इनके बीच में डिफरेंशिएट कैसे करता हूँ और कितना क्लियरली आपको समझ में आ रहा है। क्या मेरी बातें आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं?
अभी बताएंगे। एक बच्चा पूछ रहा है टू वॉक और वॉकिंग के बीच में क्या डिफरेंस है। भाई सारी चीजें धीरे धीरे करके आएंगी, एक ही बारी में सब कुछ पढ़ ले, एक ही बारी में। आज आप गिटार लेके आए हैं, ठीक है, हम अब हम सोचते हैं कि आज ही मैं पानी दा रंग बजा लूं, आज ही मैं गुलाबी आंखें बजा लूं, आज ही या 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 करके सामने वाले को इम्प्रेस कर लूं। ऐसा कभी हो सकता है क्या? भाई हर चीज सीखने में टाइम लगता है। मुझे पता है कि आपके माइंड में क्या डाउट आ रहे हैं, मैं जानता हूं कि आप क्या पूछना चाहते हैं, मैंने कितनी बार आपको बताया, धीरे धीरे करके बेस बना के चलिए, सारी चीजें आएंगी। एक दिन में हम कैसे अंग्रेजी सीख सकते हैं? लगता है आप उन लोगों के चक्करों में आ गए, वो जो जैसे हमारे घर के पास ना एक इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स है, वो 3 महीने में फराटेदार अंग्रेजी बोलना सिखाते हैं, शायद आप उनके चक्कर में आ गए, है ना। हाँ, पेशेंस रखिए, पेशेंस रखिए, आज ही मोहित चौहान बन जाए, है ना। चलो सब सिखाऊंगा, सब सिखाऊंगा, आ जाओ। अब हम बात करते हैं बच्चे gerund की। ये gerund नहीं है, हाँ रंग गेरुआ, ना ना ना, gerund है, ठीक है। gerund क्या होता है? verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। आप बोलोगे सर verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी है तो verb होना चाहिए। अब मेरी बात समझना, verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी वैसे तो काम करेगी, verb का ही काम करेगी, लेकिन जब verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी नाउन का काम करती है, क्या कहा मैंने? जब verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी verb का काम ना करके नाउन का काम करे, तो उस verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी को हम बोलते हैं कि वो gerund है। क्या है? gerund है। पक्की बात, 100%। कैसे? देखो बच्चे एग्जाम्पल समझना। मैंने आपसे पूछा कि इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में main verb क्या है, तो मेरी बात समझना बिल्कुल ध्यान से। इस सेंटेंस में main verb है इज, ठीक है, बी की फॉर्म है और main verb का काम कर रही है। अगर verb आई है तो सब्जेक्ट भी आया होगा, क्लियर है। पहले यही वाला वर्ड लिखा हुआ है तो ऑफ कोर्स यही सब्जेक्ट होना चाहिए, आप लोग जानते हैं। अच्छा, आपको एक बात ध्यान है कि लैंग्वेज में सब्जेक्ट बनने का काम दो ही वर्ड्स करते थे, या तो नाउन या तो प्रोनाउन। इन दोनों के अलावा और कोई तीसरा वर्ड है तो वो कभी सब्जेक्ट नहीं बन सकता था। अब आपको दिखाई दे रहा है कि verb आई है तो सब्जेक्ट भी आना चाहिए, लेकिन ये तो verb के साथ आईएनजी लिखा हुआ और ये तो verb होती है। लेकिन अब मेरी बात बिल्कुल ध्यान से समझना, यहाँ पे ये verb के साथ आईएनजी verb का काम ना करके ये नाउन का काम कर रही है। किसका काम कर रही है? नाउन का। रीजन उसके पीछे ये है क्योंकि देखो verb आई है तो सब्जेक्ट भी आया होगा और सब्जेक्ट यही लिखा हुआ है, और अगर ये सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट या तो नाउन होता है या तो प्रोनाउन होता है। मेरी बात समझ में आई? तो यहाँ पे जो verb के साथ आईएनजी है ये verb का काम ना करके ये नाउन का काम कर रही है, इसे करना पड़ेगा नाउन का काम क्योंकि ये सब्जेक्ट है। बात समझ में आई? तो ऐसे ही वर्ब्स को हम verb नहीं बोलते, gerund बोलते हैं। इसे क्या बोलेंगे? gerund. ये वॉकिंग यहाँ पे verb नहीं है, क्या है? gerund है, क्योंकि ये नाउन का काम कर रही है।
पक्की बात है। रुको रुको रुको, आ जाओ नीचे। Swimming is good for health. मैंने आपसे पूछा कि main verb क्या है। देखो इज स्विमिंग नहीं लिखा हुआ है, इज वॉकिंग नहीं लिखा हुआ है, स्विमिंग इज लिखा हुआ है। आपने कहा ये है सर, verb आई है तो सब्जेक्ट भी आया होगा, बिल्कुल सही है। लेकिन सब्जेक्ट बनने का काम या तो नाउन करता है या तो प्रोनाउन करता है, लेकिन ये तो verb के साथ आईएनजी है। तो आप जानते हैं ना कि verb के साथ आईएनजी नाउन भी बन सकता है, जिसे हम gerund कहते हैं। यहाँ पे ये नाउन का काम कर रही है। समझ में आया कि swimming is good for health यहाँ पे किसका काम कर रही है, नाउन का। तो इसका असली नाम क्या है, इसका असली नाम gerund है। क्लियर? जैसे यहां देखेंगे, teaching is a good profession, बिल्कुल इजी, बिल्कुल easy. Teaching is a good profession, is यहाँ पे verb है, आपने कहा जी सर verb है। verb से पहले सब्जेक्ट आने चाहिए, आने चाहिए। सब्जेक्ट बनने का काम या तो नाउन या तो प्रोनाउन, जानते हैं आप लोग, या तो नाउन या तो प्रोनाउन, लेकिन ये तो verb लिखी हुई है। तो दादा verb के साथ आईएनजी नाउन का काम भी कर सकती है, जिसे हम क्या कहते हैं, gerund कहते हैं। समझ में आया या नहीं आया? तो जो gerund होती है वो सब्जेक्ट बनने का काम कर सकती है, क्योंकि gerund भी एक तरीके का क्या होता है, नाउन होता है, और नाउन तो सब्जेक्ट वैसे ही बन सकता है। सारा खेला आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? देखो कुछ बच्चों को ये चीजें बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग सकती है, लेकिन जो सीखने वाले हैं उनको सारी चीजें धीरे धीरे करके क्लियर हो रही होंगी। और अभी तो आप आगे चलिए, अभी तो आप आगे चलिए, अभी तो बहुत बहुत लंबा सफर है। अभी तो participle नहीं आया, असली कंफ्यूजन तो वहां पे शुरू होगी participle में। अभी तो बहुत ईजी सी चीजें चल रही हैं। अब हम बात करेंगे ऑब्जेक्ट के बारे में कि जो gerund होता है, gerund ये सब्जेक्ट तो बन ही सकता है क्योंकि नाउन होता है और नाउन सब्जेक्ट बन सकता है। ये ऑब्जेक्ट भी बन सकता है verb का, और क्योंकि ऑब्जेक्ट भी नाउन होता है और gerund भी नाउन होता है। क्लियर सी बात है, कैसे देखेंगे। मैंने कहा कि तनु, एक तो जब ये तनु नाम आता है ना, मेरा दिल जो है ना बहुत तेज तेज धड़कने लग जाता है, धड़कन मेरी ऐसे मतलब बढ़ जाती है, मुंह इतना लाल हो जाता है कि मैं क्या बताऊं आपको जी। अपने आप ही अंदर से शायरी निकलती है, क्या करूं मैं बताओ। अब आप लोग सोचते होंगे बाबू भैया ये क्या चक्कर है, ये प्यार का चक्कर है बाबू भैया, प्यार का। ठीक है, सब समझ में आ रहा है। अच्छा ये वाली बातें भी समझ में आ रही है। चलो अब नाम आ ही गया तो फिर खड़का ही देते हैं, अंदर से आती है तो अब क्या करें, रोक नहीं सकते ना, भावनाएं हैं। जब उमड़ उमड़ के निकले तो उसे एक्सप्रेस कर देना चाहिए, और जहां तक पहुंचनी चाहिए बात वहां तक पहुंचा देना चाहिए, है ना। चलिए तो माहौल बनाइए, थोड़ा सा वाह वाह कीजिए, खड़का देते हैं। बड़ा प्यारा शेर है, नाम सुनते ही याद आ गया तो मैं सुना देता हूँ कि ये उन्हीं के लिए है, ठीक है। कि अगर इस दुनिया में ना, इस दुनिया में मेरी चाहतों के मुताबिक हर बात होती, अगर इस दुनिया में मेरी चाहतों के मुताबिक हर बात होती, तो मैं होता और तू होती, और पूरी रात बरसात होती, पूरी रात बरसात होती। होती नहीं होती?
अच्छा अच्छा, तुम करवाओगे, ठीक ठीक ठीक। चलो आओ फिर समझने की कोशिश करते हैं, चीजें जानते हैं, है ना। जो मुशायरा है उससे थोड़ा सा साइड आते हैं, अपनी क्लास में एंट्री करते हैं और चीज़ों को हम समझने की कोशिश करते हैं। जो gerund होता है, gerund verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी जब नाउन का काम करे उसे हम क्या कहते हैं? gerund कहते हैं। क्लियर है? ठीक है। gerund इंग्लिश लैंग्वेज में एक ऑब्जेक्ट बनने का काम भी कर सकता है क्योंकि वो नाउन होता है। क्लियर है? और नाउन तो ऑब्जेक्ट बन ही सकता है। जैसे मैंने कहा कि तनु लाइक्स डांसिंग, ये verb यहाँ पे लिखी हुई है, आपने कहा जी सर ये verb लिखी हुई है, ये आपका सब्जेक्ट लिखा हुआ है और किसी पर्सन का नाम है तो ये नाउन है, आप लोग जानते हैं। क्लियर है? तनु लाइक्स व्हाट, तो आपने कहा Tanu likes dancing. Tanu likes what, Tanu likes dancing. Verb के बाद क्या ये व्हाट का रिप्लाई है? आपने कहा जी सर, तो ये ऑब्जेक्ट होना चाहिए। तो अगर ये ऑब्जेक्ट होना चाहिए तो ये नाउन या प्रोनाउन भी होना चाहिए क्योंकि वही ऑब्जेक्ट होते हैं। लेकिन ये तो verb के साथ आईएनजी लिखा हुआ है, तो आप लोग जानते तो हैं कि verb के साथ आईएनजी भी तो नाउन होता है जिसका नाम क्या होता है, जिसे हम gerund कहते हैं। बिल्कुल सही लिखा हुआ। मैंने कहा आई एंजॉयड ड्रिंकिंग, ये क्या है? verb है। ये हमारा क्या है? सब्जेक्ट है। I enjoyed what, I enjoyed what, आपने कहा ड्रिंकिंग, verb के बाद व्हाट का रिप्लाई है, ऑब्जेक्ट है, कंफर्म्ड है। अगर ऑब्जेक्ट है तो नाउन या प्रोनाउन भी होना चाहिए, नाउन या प्रोनाउन भी होना चाहिए। आप लोगों को पता है verb के साथ आईएनजी नाउन का काम भी करता है, इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम gerund कहेंगे। क्या मेरी बातें समझ में आई है नहीं? बार बार मैं यही पूछ रहा हूँ आपसे क्योंकि मुझे लगता है कि आप लोग कंफ्यूज ना हो जाएं बस किसी भी तरीके से, है ना। हाँ जी, चलो तो अभी हमने बात करी gerund की कि gerund क्या होता है। gerund में दो तीन बातें और बताऊं, gerund में दो तीन बातें और बताता हूं। देखो नई बात समझना, इधर समझना। आपको पता है, आपको पता है कि verb के साथ आईएनजी जब नाउन का काम करे उसे हम gerund कहते हैं, पता है ना ये बात। अब ये gerund सब्जेक्ट की जगह पे भी आ सकता है क्योंकि सब्जेक्ट की जगह पे नाउन आ सकता है। ये ऑब्जेक्ट की जगह पे भी आ सकता है, अभी बता दिया, क्योंकि ऑब्जेक्ट की जगह पे नाउन आ सकता है। आप लोग ये भी तो जानते हैं कि प्रेपोजिशन के बाद हमेशा क्या होते हैं, आप बोलेंगे ऑब्जेक्ट होते हैं। और प्रेपोजिशन के बाद जब ऑब्जेक्ट होते हैं तो ऑब्जेक्ट बनने का काम कौन करता है, नाउन या प्रोनाउन करता है। मतलब प्रेपोजिशन के बाद भी gerund आ सकते हैं क्योंकि gerund नाउन ही तो होता है एक तरीके का। जैसे यहाँ देखेंगे, मैंने कहा she is good at swim. अब इस बात को समझना, एट लैंग्वेज में क्या है, प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन के बाद हमेशा क्या होते हैं, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट होते हैं। और ऑब्जेक्ट बनने का काम या तो नाउन करता है या तो प्रोनाउन करता है। ये तो लेकिन स्विम लिखा हुआ है, स्विम तो एक verb है, तो आपको पता है ना कि अगर verb के साथ हम आईएनजी लगा देंगे तो ये नाउन बन जाएगा, और हमें यहाँ पे नाउन चाहिए ही होगा क्योंकि प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आते हैं, या तो वो नाउन या तो प्रोनाउन होते हैं। ये तो verb है तो ये गलत हो गया। इस verb को आप नाउन बना दो। verb को नाउन कैसे बनाते हैं, उसमें आईएनजी लगा दो, बन गया। ये हमारा gerund है, ये प्रेपोजिशन, ये उसका ऑब्जेक्ट क्योंकि ये नाउन है और gerund है।
समझ में आया? चलो और देखते हैं। I am sorry for tell you all this, वही से फॉर प्रेपोजिशन, उसके बाद ऑब्जेक्ट मतलब नाउन या प्रोनाउन होना चाहिए, लेकिन ये तो verb है। आपको पता है verb को नाउन बनाने में कितनी देर लगती है, आईएनजी लगा दो। समझ में आया? और देखो, I am tired of argue, prepo है, प्रेपो के बाद ऑब्जेक्ट आते हैं, या तो नाउन होना चाहिए या तो प्रोनाउन होना चाहिए, लेकिन ये तो verb है। अब verb के साथ आईएनजी लगा देंगे तो वो क्या बन जाएगा, नाउन बन जाएगा। इसलिए प्रेपोजिशन के बाद कभी भी आपको verb लिखी दिखाई देना, हमेशा वो आईएनजी फॉर्म में होगी। रीजन उसके पीछे ये है कि प्रेपो के बाद नाउन आते हैं और verb के साथ आईएनजी भी नाउन का ही काम करती है। खाली verb लगा दोगे तो गलत हो जाएगा, उसमें आईएनजी लगाना पड़ेगा, उसे नाउन बनाना पड़ेगा। समझ में आया या नहीं आया? बोलो हाँ, पक्की बात। gerund हमारा यहाँ पे क्लियर हो गया। अब मैं बात करने वाला हूं participle की, और participle सच बता रहा हूं gerund से भी ज्यादा इजी है, क्योंकि इसके अलग फंक्शंस हैं। हम लोग क्या करते हैं, जानबूझ के कंफ्यूजन अपने आप ही क्रिएट करते हैं, गलत गलत जगह से पढ़ के आधी चीजें पढ़ते हैं, आधी चीजें नहीं पढ़ते हैं, है ना, बहुत बार ऐसा करते हैं। अब ये सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। <clears throat> किसकी बात करेंगे अब हम? participle की, ठीक है। आओ जरा participle के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि भैया क्या है participle. <clears throat> आ जाओ पढ़ाई करते हैं, जानते हैं। चलो हाँ, मैं आपके कमेंट्स पढ़ रहा हूँ, क्या क्या करते रहते हो कमेंट्स। आओ सामने देखो, जो बच्चे टेलीग्राम चैनल में नहीं है पहले तो टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाएंगे क्लास का, ताकि आप लोगों को क्या मिल जाए, लिंक मिल जाए और पता लग जाए किस किस टाइम पे क्लास होती है, ठीक है, पक्का। चलो तो फिर आ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं पार्टिसिपल्स की। सबसे पहली चीज तो ये कि पार्टिसिपल्स की लैंग्वेज में तीन कैटेगरीज होती हैं। participle भी तीन तरीके के होते हैं। सबसे पहला प्रेजेंट participle, दूसरा होता है पास्ट participle और तीसरा होता है परफेक्ट participle. पक्का? पहला बोला प्रेजेंट participle, दूसरा पास्ट और तीसरा बोला परफेक्ट participle. अब बात समझेंगे, verb के साथ आईएनजी ये प्रेजेंट participle होता है, verb के साथ थर्ड फॉर्म ये पास्ट participle होता है, और हैविंग प्लस verb की थर्ड फॉर्म और आफ्टर प्लस वी आईएनजी ये हमारा परफेक्ट participle होता है। अब आप लोग बोलेंगे सर डिफरेंस क्या है gerund में और पार्टिसिपल्स में? छोटा सा डिफरेंस है, छोटा सा डिफरेंस। जो gerund होता है gerund, बस इसको ऐसे समझना आप, जो gerund होता है gerund वो verb के साथ आईएनजी होता है और वो नाउन का काम करता है। लेकिन जो पार्टिसिपल्स होते हैं, जितने भी पार्टिसिपल्स होते हैं, या तो पार्टिसिपल्स काम करते हैं verb का या फिर पार्टिसिपल्स काम करते हैं एडजेक्टिव का। इतनी बात समझ में आई? क्या कहा? बिल्कुल ध्यान समझना। पार्टिसिपल्स काम करते हैं verb और एडजेक्टिव का, Gerund काम करता है नाउन का। मेरी बात समझ में आई? अब एक छोटी सी बात समझना, छोटी सी। आप बोलोगे पार्टिसिपल्स में भी सर आईएनजी वाली फॉर्म आपको दिखाई दे रही है, दिखाई दे रही है नहीं दे रही है? आप बोलोगे जी सर दे रही है। अब सर कंफ्यूज नहीं हो जाएंगे, यहाँ पे भी आईएनजी है, यहाँ पे भी आईएनजी, चलो इनसे तो हम पहचान लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे भी आईएनजी, यहाँ पे भी आईएनजी। ध्यान रखना ये वाला आईएनजी जब नाउन का काम करे तो ये gerund है, और आईएनजी जब verb और एडजेक्टिव का काम करे verb के साथ तो ये participle है। सर डिफरेंस समझाओ, ऐसे बात समझ में नहीं आ रही है। तो एक काम करते हैं, एग्जाम्पल लेके समझते हैं, एग्जाम्पल लेके चीजों को समझते हैं। मैंने आपसे पूछा अ हॉर्स इज रनिंग, इसका क्या मतलब है? आपने कहा जो घोड़ा है वो दौड़ रहा है, दौड़ रहा है। ये हेल्पिंग verb है और ये main verb है। रनिंग है ना, रन आपको पता है, run ran run, running runs verb है। ये main verb दिखाई दे रही है और ये आपको हेल्पिंग verb दिखाई दे रही है, ठीक है। अभी पहले समझो। उसके बाद मैंने आपसे पूछा I saw a running horse, इस सेंटेंस में main verb क्या है? आप बोलोगे सी सो सीन, ये है हमारी main verb, हाँ कि ना, पक्की बात है। और क्या देखा? घोड़ा देखा। verb के बाद किसका रिप्लाई है? व्हाट का रिप्लाई है या फिर होम का रिप्लाई है। आई सो होम, किसको देखा? घोड़े को देखा। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है। अगर ये ऑब्जेक्ट है तो ये आर्टिकल इसी के लिए आया होगा, ये नाउन भी है, कंफर्म्ड है, क्लियर है। कैसा घोड़ा देखा? दौड़ता हुआ घोड़ा देखा। कहने का मतलब यहाँ पे ये verb के साथ आईएनजी verb का काम ना करके एडजेक्टिव का काम कर रहा है, हॉर्स को मॉडिफाई कर रहा है। क्लियर? क्लियर। रुक जाओ अभी, रुक जाओ, सारी बातें बताता हूँ। मैंने कहा she has written a letter, मेरी बात समझना, हैज हेल्पिंग verb है, रिटन यहाँ पे main verb है। बिल्कुल प्यार से समझना, मैं सारी चीजें बताता हूँ। रिटन यहाँ पे क्या है? main verb है, और ये क्या है? हेल्पिंग verb है। मैंने बोला police wanted a written statement, आपने कहा वांटेड यहाँ पे सर main verb है, वांटेड व्हाट, आपने कहा स्टेटमेंट, verb के बाद व्हाट का रिप्लाई है तो ऑब्जेक्ट है, तो ये नाउन भी होना चाहिए क्योंकि ये ए आर्टिकल इसी के लिए आया हुआ। कैसा स्टेटमेंट, तो आपने कहा रिटन स्टेटमेंट, तो ये नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, तो ये वाला वर्ड क्या है? एडजेक्टिव है। अब ये verb की थर्ड फॉर्म यहाँ पे verb का काम ना करके एडजेक्टिव का काम कर रही है। अब आप ध्यान देखो, पार्टिसिपल्स कौन कौन सी फॉर्म होती थी? participle एक तो आईएनजी वाला होता था, एक वी प्लस verb की थर्ड फॉर्म होता था, अभी दिखाया ना, ये होता था, ये होता था, ये होता था। ये सारी टर्म्स लैंग्वेज में क्या काम करती है? पार्टिसिपल्स या तो बनते हैं verb या बनते हैं एडजेक्टिव। अब आप देखो यहाँ पे मैंने कहा रनिंग यहाँ पे आईएनजी वाली फॉर्म है और ये verb का काम कर रही है क्योंकि ये main verb है, ये हेल्पिंग verb है। आपको पता है जब verb के साथ आईएनजी verb का ही काम करे तो उसे हम क्या बोलते हैं? participle बोलते हैं। तो यहाँ पे ये क्या है? participle. अब ये gerund नहीं है, अभी आप इसे gerund बना दो। अब इधर देखो आप सामने, कैसा घोड़ा? दौड़ता हुआ घोड़ा देखा हमने। अब एडजेक्टिव का काम कर रहा है verb के साथ आईएनजी। जब verb के साथ आईएनजी एडजेक्टिव का भी काम करता है उसे भी क्या कहते हैं? participle कहते हैं। और जब verb के साथ आईएनजी नाउन का काम करता है उसे हम gerund कहते हैं।
बातें समझ में आ रही है? अब देखो हैज हैव प्लस verb की थर्ड फॉर्म, ये main verb की थर्ड फॉर्म है, main verb की थर्ड फॉर्म verb का ही काम कर रही है तो ये participle है, ठीक है। समझ में आया नहीं आया? पक्की बात है। लेकिन यहाँ पे देखो एडजेक्टिव का काम कर रही है, यही verb की थर्ड फॉर्म, तो ये भी क्या है? participle है। मेरी बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? अब मैं आपको एक एग्जांपल दूं, एक एग्जांपल समझते ही आपके बिल्कुल दिमाग में फिट हो जाएगी। मैंने कहा running is good for health, running is good for health. अब मुझे बता दो आप कि यहाँ पे रनिंग क्या है, participle है या gerund है? तो आप बोलेंगे देखो सर ये तो है verb, इसको चाहिए सब्जेक्ट, सब्जेक्ट बनने का काम नाउन करता है, तो ये वाली verb आईएनजी जो है ये नाउन का काम कर रही है, नाउन का काम कर रही है, तो बोलेंगे बच्चे यहाँ पे ये क्या है, gerund है। सेम verb verb का काम कर रही है तो participle है, सेम verb एडजेक्टिव का काम कर रही है तो participle है। डिफरेंस समझ में आया? डिफरेंस समझ में आया? gerund और participle में यही डिफरेंस है कि gerund नाउन का काम करते हैं और participle verb और एडजेक्टिव का काम करते हैं। अब एक काम करते हैं, बहुत सारे सेंटेंसेस आपको दे देता हूं और आप आइडेंटिफाई करो, फिर सिखाता हूं आपको, उसके बाद आंसर बताता हूं, मजा आएगा, मजा आएगा, है ना। आपने सीख लिया ना participle और gerund में क्या डिफरेंस होता है। एक काम करते हैं, ये आईएनजी वाली फॉर्म ना ये सबसे ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करती है, इसी को अच्छे से समझते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल दे रहा हूं और आप मुझे बताइए कि कौन सा शब्द क्या है, gerund है, participle है। दोबारा बोल रहा हूं, अगर verb के साथ आईएनजी नाउन का काम कर रही है तो वो gerund है, और अगर verb के साथ आईएनजी verb का काम कर रही है और एडजेक्टिव का काम कर रही है तो वो participle है। यहाँ पे हमारा मैटर खत्म। कैसे? आ जाओ जरा, चार सेंटेंस आपके सामने एक ही टाइप के, और बहुत तगड़ा मजा आने वाला है आप लोगों को। <clears throat> हम्म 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 बताओ चलो क्या बोलते हो उसके अंदर। <clears throat> तो जो बच्चे रिकॉर्डिंग देख रहे हैं वो वीडियो को पॉज करके करने की कोशिश करेंगे। जो बच्चे लाइव पढ़ रहे हैं अभी, जो बच्चे लाइव पढ़ रहे हैं वो बच्चे मेरे साथ साथ एक एक करके सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आ जाओ फिर पहला सेंटेंस, मैंने आपसे पूछा कि यहाँ पे स्नोबोर्डिंग, यहाँ पे स्नोबोर्डिंग, यहाँ पे स्नोबोर्डिंग और यहाँ पे स्नोबोर्डिंग, कहाँ कहाँ पे स्नोबोर्डिंग gerund है और कहाँ कहाँ पे participle है। क्लियर? क्लियर। मैंने कहा snowboarding is a winter sport. इस जो यहाँ पे लिखी हुई है ये बी की फॉर्म main verb का काम कर रही है। अगर ये main verb का काम कर रही है तो इसका सब्जेक्ट जरूर कहीं ना कहीं होगा, आपको पता यही लिखा होगा सब्जेक्ट। अगर ये सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट बनने का काम या तो नाउन या तो प्रोनाउन, और आपको पता है verb के साथ आईएनजी नाउन बन सकती है, कंफर्म्ड है। अगर ये नाउन का काम कर रही है तो यहाँ पे स्नोबोर्डिंग जो लिखा हुआ है वो क्या है, gerund है। बात क्लियर?
मैंने कहा I love snowboarding, I love what, तो आपने कहा snowboarding. Love, loved, loved, loving, loves, ये main verb है, ठीक है, ध्यान समझना। लव व्हाट, आपने कहा स्नोबोर्डिंग। verb के बाद किसका रिप्लाई है? व्हाट का, तो क्या होगा? ऑब्जेक्ट। अगर कोई भी वर्ड ऑब्जेक्ट है, या तो क्या होता है नाउन, या तो क्या होता है प्रोनाउन। लेकिन ये तो verb के साथ आईएनजी, आपको पता है verb के साथ आईएनजी नाउन बनने का काम भी तो कर सकती है। ये नाउन बन रही है तो यहाँ पे ये क्या होगा? gerund होगा। समझ में आया या नहीं आया? पक्की बात है। चलिए अगला देखते हैं। I am excited by snowboarding. अरे बहुत इजी है, तो सबसे इजी था। बाय क्या होता है? प्रेपोजिशन होता है। प्रेपोजिशन के बाद लिखा हुआ वर्ड हमेशा क्या होता है? ऑब्जेक्ट होता है। किसी भी वर्ड को ऑब्जेक्ट बोल रहे हो, या तो क्या होगा नाउन, या तो क्या होगा प्रोनाउन। आपको पता है verb के साथ आईएनजी नाउन का काम कर सकती है, क्योंकि इसने ऑब्जेक्ट बनना ही बनना है, प्रेपो के बाद लिखा हुआ है, तो ये नाउन का काम कर रही है, तो फिर से यहाँ पे ये बोलेंगे क्या है? gerund है। लेकिन लास्ट वाले में देखो, लास्ट वाले में right now the athlete is snowboarding, अभी जो एथलीट है वो स्नोबोर्डिंग कर रहा है, ये तो एक्शन हो रहा है। एक्शन हो रहा है तो आपको पता है कि जो इज यहाँ पे लिखी हुई है ये हमारी हेल्पिंग verb है और स्नोबोर्डिंग यहाँ पे हमारी main verb है, क्योंकि एक्शन हो रहा है। मेरी बात समझ में आई? अब ये verb के साथ आईएनजी किसका काम कर रही है? verb का काम कर रही है। तो अब ये verb के साथ आईएनजी यहाँ पे क्या है? participle है। क्या है? participle. समझ में आया? बहुत इजी था ना। और बताओगे? चलो आ जाओ फिर और बताओ, देखते हैं भाइयों कितने बता पाते हो आप लोग। चार सेंटेंसेस और हैं, बड़े मजेदार हैं, आज की सारी कंफ्यूजन आपकी दूर कर देंगे। What an amazing movie, amazing बताना है gerund है या participle है, और आपने बताना है कि गेटिंग gerund है या participle है, आपने बताना है ट्राइंग gerund है या participle है, और आपने बताना है ट्रैवलिंग gerund है या participle है। हाँ जी, एयरफोर्स के लिए क्या आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सबके लिए देख सकते हैं, क्योंकि ग्रामर तो सब में ही सेम होती है ना, बस हर एग्जाम के क्वेश्चंस का लेवल अलग अलग होता है, वो प्रैक्टिस आपने अलग करनी होती है। ग्रामर आप किसी के लिए पढ़ सकते हैं। ये वाली क्लास आईबीपीएस पीओ के लिए, आईबीपीएस क्लर्क के लिए, SBI PO के लिए, एसबीआई क्लर्क के लिए, एलआईसी के लिए, आरआरबी के लिए, आरबीआई, किसी के लिए भी देख सकते हैं। ग्रामर है भाई, है ना। इसके बाद जो क्वेश्चंस हम करवाएंगे वो अलग अलग एग्जाम के अलग अलग होते हैं। आईबीपीएस पीओ के अलग क्वेश्चंस होते हैं प्रैक्टिस वाले, आईबीपीएस मेंस के अलग होते हैं, SBI PO के अलग होते हैं, एसबीआई मेंस के अलग होते हैं, क्लर्क मेंस के अलग होते हैं, वो प्रैक्टिस क्वेश्चंस अलग होते हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट सब में सेम रहते हैं, ठीक है। चलो, what an amazing movie, मुझे बताएंगे ये एन किसको कहा जा रहा है? आप कहेंगे मूवी को।
मूवी का parts of speech क्या है? नाउन है। कैसी मूवी? अमेजिंग मूवी। यहाँ पे ये किसका काम कर रहा है? एडजेक्टिव का। verb के साथ आईएनजी एडजेक्टिव का काम कर रही है, तो आपको पता है इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे participle, क्योंकि verb के साथ आईएनजी एडजेक्टिव और verb जब होती है तो वो participle होती है। verb के साथ आईएनजी जब नाउन होती है तो वो gerund होती है। बोलो हाँ। चलें आगे। अबाउट लैंग्वेज में क्या होता है बेटा? प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट बनने का काम या तो नाउन या तो प्रोनाउन। तो ये verb के साथ आईएनजी नाउन का काम कर रही है, मतलब यहाँ पे ये क्या है? ये gerund है। समझ में आया क्या? ठीक है। I am trying to sleep, I am trying to sleep, मैं सोने की कोशिश कर रहा हूँ। एम हमारी हेल्पिंग verb है, एम ट्राइंग, उसके बाद ये ट्राई जो लिखी हुई है ये main verb है, क्योंकि मैं कोशिश कर रहा हूँ, एक्शन हो रहा है यहाँ पे, हाँ कि ना, ये main verb है। तो verb के साथ आईएनजी verb का काम कर रही है, तो इसे भी हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे participle, क्योंकि verb के साथ आईएनजी जब verb का काम करती है तो वो participle होती है। लास्ट सेंटेंस देखेंगे, शी लव्स व्हाट, तो आपने कहा ट्रैवलिंग। verb के बाद तो व्हाट का आंसर है, तो मतलब ये ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट है तो नाउन या प्रोनाउन में से एक होगा, और verb के साथ आईएनजी नाउन बन सकता है। इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे gerund. समझ में आया क्या? पक्की बात है, सौ परसेंट। उम्मीद करता हूँ जो आज मैंने आपको पढ़ाया आपको बहुत अच्छे से समझ में आया। वीडियो को आपने दोबारा देखना है, नोट्स बनाने हैं, बहुत प्यारे प्यारे नोट्स बनाने अच्छे अच्छे से, ठीक है, सीक्वेंस में सारी चीज़ें। मेरी बातें समझ में आई? अभी मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ। मैंने क्या बोला, आने वाली क्लासेस में प्रैक्टिस भी होगी, बढ़िया प्रैक्टिस होगी। उन प्रैक्टिस क्वेश्चंस में यही बेसिक कॉन्सेप्ट्स यूज होंगे। इसके अलावा जो एक्स्ट्रा होंगे वो मैं साथ के साथ वहाँ पे बताता चलूँगा। तो आपने किसी भी तरीके की कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चंस कब आएंगे, क्वेश्चंस बाद में आएंगे। मेरी बातें समझ में आई? अगर आप लोगों को हमारी वीडियोज़ अच्छी लग रही हैं, हमारा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आ रहा है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, कॉन्फिडेंस आपका डेवलप हो रहा है, लैंग्वेज को लेकर एक अलग सी फील आपको आ रही है, तो बच्चे वीडियो को लाइक कर देना। अगर एंड तक टिके हो, बिल्कुल शुरू से लेकर एंड तक आपने वीडियो देखी है, यहाँ तक आ गए हो, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, ताकि मुझे पता लगे कि एंड तक कौन-कौन आते हैं, कितने बच्चे टिक पाते हैं, क्योंकि हर किसी के बस की बात नहीं है शुरू से लेकर एंड तक आ पाना, ठीक है। हज़ारों की भीड़ में से आप सबको पीछे छोड़ के आए हैं, क्योंकि आधे तो बीच में ही दम तोड़ देते हैं, क्योंकि वो मेहनत करना ही नहीं चाहते, उनके अंदर से ही नहीं है। उनको बस वही ट्रिक्स, जैसा मैंने आपको बताया, उनको बाबा बंगाली का चूर्ण चाहिए, जो कि मेरे पास है नहीं। थोड़ा सा मेथड हमारा लंबा है, लंबा इन लंबा इन द सेंस कि मेहनत करनी पड़ती है, मेहनत के लिए एंड तक आना पड़ता है। तो आप आ गए हैं तो बहुत अच्छी बात है, मुझे आपसे यही उम्मीद है। मुझे ये भी उम्मीद है कि आप कुछ ना कुछ करेंगे, क्योंकि एंड तक वही आप आता है जिसके अंदर सीखने की क्यूरियोसिटी होती है, जो सीखना चाहता है, जो कुछ करना चाहता है। अच्छा कीजिए, मेहनत कीजिए, अपने मम्मी पापा का नाम रोशन कीजिए। मैं सिर्फ आपसे इतना ही चाहता हूँ, ठीक है। तो मिलेंगे आपसे कल की क्लास में, तब तक के लिए खूब मेहनत करो, खूब पढ़ाई करो। जय हिंद और जय भारत। साम्राज्यवाद मुर्दाबाद, इंकलाब जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत प्यार। धन्यवाद।